बुलेटिन की शुरुआत बड़ी खबर के साथ। अमरवाड़ा उपचुनाव से जुड़ी हुई बड़ी खबर, जहां दसवें राउंड की काउंटिंग पूरी हो चुकी है। आपको बता दें कि दसवें राउंड की काउंटिंग में कांग्रेस प्रत्याशी धीरेन्द्र शाह करीब छह हजार वोटों से आगे बताए जा रहे हैं। बीजेपी के कमलेश शाह और कांग्रेस के धीरेन्द्र शाह में टक्कर है। अमरवाड़ा उपचुनाव में दस जुलाई को मतदान हुआ था। अमरवाड़ा विधानसभा सीट पर अठहत्तर दशमलव सात एक प्रतिशत वोटिंग हुई थी। और आपको बताते चले कि बारहवें राउंड की काउंटिंग यहां पर पूरी हो चुकी है। बीस राउंड तक की काउंटिंग होनी है, जहां पर बताया जा रहा है कि सात हजार से भी अधिक मतों से कांग्रेस प्रत्याशी आगे चल रहे हैं। बड़ी जानकारी से रूबरू करा रहे हैं। अमरवाड़ा उपचुनाव बारहवें राउंड की काउंटिंग पूरी हुई। कांग्रेस प्रत्याशी धीरेन्द्र शाह सात हजार से ज्यादा वोटों से आगे हैं। बीजेपी के कमलेश शाह और कांग्रेस के धीरेन्द्र शाह में टक्कर है। अमरवाड़ा उपचुनाव में दस जुलाई को मतदान हुआ था, जिसके बाद आज काउंटिंग की जा रही है और अब तक बारह राउंड की काउंटिंग पूरी हो चुकी है। बीस राउंड की काउंटिंग होनी है। बताते चले कि कमलेश शाह पहले कांग्रेस में थे और उसके बाद उन्होंने दल बदलकर बीजेपी में शामिल हो गए। शाह वर्सेस शाह की लड़ाई अमरवाड़ा में देखने को मिल रही है और कहीं ना कहीं अब ये जो रुझान सामने आए हैं, इसको देखते हुए ये अंदाजा लगाया जा सकता है कि कांग्रेस यहां पर कड़ी टक्कर देती हुई नजर आ रही है। बारहवें राउंड की अगर काउंटिंग की बात की जाए तो बारहवें राउंड में कांग्रेस के धीरेन्द्र शाह सात हजार वोटों से आगे बताए जा रहे हैं। कमलेश शाह और धीरेन्द्र शाह के बीच ये टक्कर है। कांग्रेस प्रत्याशी धीरेन्द्र शाह सात हजार वोटों से आगे हैं। बीजेपी के कमलेश शाह प्रत्याशी हैं बीजेपी की तरफ से। अमरवाड़ा विधानसभा सीट पर अठहत्तर दशमलव सात एक प्रतिशत मतदान हुआ था। बारहवें राउंड की काउंटिंग आज की जा चुकी है। कमलेश शाह और धीरेन्द्र शाह के बीच टक्कर, कांटे की टक्कर यहां पर देखने को मिली, जहां शुरुआत में जब रुझान सामने आए उस दौरान पता चला था कि बीजेपी की तरफ से कमलेश शाह आगे बताए जा रहे हैं, लेकिन बारहवें राउंड की काउंटिंग पूरी होने के बाद कांग्रेस प्रत्याशी धीरेन्द्र शाह सात हजार से भी अधिक वोटों से आगे बताए जा रहे हैं और कुल बीस राउंड की काउंटिंग होनी है। ऐसे में अब देखना होगा कि आखिर इन बीस राउंड की काउंटिंग तक कौन आगे रहता है और कौन विजयी साबित होता है। ज्यादा जानकारी के साथ हमारे सहयोगी शाश्वत शर्मा जुड़ चुके हैं। सीधा रुख करेंगे सहयोगी की ओर। शाश्वत, बारह राउंड की काउंटिंग यहां पर पूरी हो चुकी है, लेकिन चौंकाने वाली बात, माना जा रहा था कमलेश शाह आगे रहेंगे, लेकिन यहां धीरेन्द्र शाह आगे होते दिखाई दे रहे हैं।
तीन हजार चौवन। श्यामदास त्रिपाठी चार हजार चार। चंद्रगिरी टेकाम पत्रकार एक सौ उनतीस।
देवीराम उर्फ देवराबेन भलावी दो हजार आठ सौ
बिल्कुल शाश्वत, आप तक पहुंचने की एक बार फिर कोशिश करेंगे, लेकिन जिस तरह से जो अब तक के रुझान सामने आए हैं, बारहवें राउंड की काउंटिंग पूरी हो चुकी है और बारहवें राउंड की काउंटिंग की अगर बात की जाए तो कांग्रेस प्रत्याशी धीरेन्द्र शाह सात हजार से ज्यादा वोटों से आगे बताए जा रहे हैं। बीजेपी की तरफ से प्रत्याशी कमलेश शाह हैं, जिन्होंने हाल में ही कांग्रेस छोड़ बीजेपी का दामन थामा था और ऐसे में अब कहीं ना कहीं जो रुझान सामने आए हैं उसको देखने के बाद काफी ज्यादा यहाँ पर यूटर्न होता हुआ दिखाई दे रहा है जनता के वोट की ओर अगर हम ध्यान दें तो। शाश्वत लगातार हमारे साथ जुड़े हुए। शाश्वत, जो रुझान सामने आ रहे हैं काफी बदलाव दिखा रहे हैं, क्या कुछ किस तरह की यहाँ पर प्रतिक्रिया देखने को मिल रही है जो अब तक के रुझान सामने आए?
बारहवें राउंड के सात हजार वोट से धीरेन्द्र शाह अपडेट दे रहे तेरहवें राउंड भी कंप्लीट हो गया और तेरहवें राउंड में भी कांग्रेस प्रत्याशी धीरेन्द्र शाह का राउंड भी कंप्लीट हो गया है।
छह सौ पैंतालीस।
तो देखिए, इसी बीच बड़ी जानकारी से आप सभी को रूबरू कराते चले, जहां तेरहवें राउंड की भी काउंटिंग पूरी हो चुकी है और तेरहवें राउंड में भी बताया जा रहा है कि कांग्रेस प्रत्याशी ही आगे बताए जा रहे हैं और अब तक तेरह राउंड की काउंटिंग हो चुकी है, यानी कि अब चौदहवें राउंड की काउंटिंग की जा रही है। कुल बीस राउंड की काउंटिंग होनी है, यानी कि माना जा रहा है कि एक से डेढ़ घंटे में तस्वीरें पूरी तरह से साफ हो जाएगी, किसको जीत मिलती है किसको हार। हालांकि कांग्रेस के लिए यहाँ पर जीत मिलना काफी बड़ी चुनौती मानी जा रही थी, लेकिन ये जीत बहुत ही महत्वपूर्ण कांग्रेस के लिए है और अगर जीती है कांग्रेस तो कहीं ना कहीं फायदा कांग्रेस को मिलता हुआ दिखाई देगा।